हाई गैज विल्कम टू मैं चैनल और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ फेस्टिवल मेक अप ये मेक अप लुपा किसी भी फेस्टिवल या शादी में कर सकते हो तो चलिए अब करते वीडियो स्टार्ट वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने में चैनल को सब्सक्राइब ने किया है तो कर लिजे और साथ में बेल आइकॉन को भी क्लिक कर लिजे चलिए बढ़ते अब वीडियो के तरफ तक सबसे पहले यहाँ पर मैं अपलाई कर रही हूँ अयूर का टोनर टोनर लगाना बहुत जरूरी है टोनर हमारे ओपन पोर्स के लिए वह अपलाई कर सकते हो दैन मैं अपलाई कर रही हूँ लोटस की संस्क्रीन संस्क्रीन लगाना मस्ट है आपके बद जो संस्क्रीन हो आप वह अपलाई कर सकते हो बद संस्क्रीन लगाना वह ज़रूरी है उसके बाद मैं अपलाई कर रही हूँ हाफ एन हाफ का प्राइमर ये प्राइमर काफी अच्छा है, काफी सिल्की अं स्मूथ बना देता है फेस को, दैन मैं अप्लाई कर रही हूँ, पॉंड्स की बीबी क्रीम, ये ब्यूटी ब्लेंडर से अच्छे से ब्लेंड कर दूँगी, आप जाहो तो हाथ से ब्लेंड कर सकते हो, दैन मैं मिस कोल्ड पेलेट से ले रही हूँ, ये ब्राउन शेड और उससे अपने अप्लाई को फिल कर रही हूँ, दैन मैं अपने अप्रोज को क्लीन करने के लिए, ताकि थोड़ी मेरी अप्रोज क्लीन दिखे, इसलिए मैं अप्लाई कर रही हूँ, दे फैशन फैक्टरी का कंसीलर, विकोज मेरी अप्रोज क्लीन नहीं है, तो आप भी ऐसा कर सकते हो, उसके बाद मैं सेंट कंसीलर अपने आइस एड़ अपने फैस पे अप्लाई कर रही हूँ, दैन मैं उसे ब्रश की हेज से अच्छी से ब्लेंड कर दूँगी, एड़ ब्यूटी ब्लेंडर के हिल्प से मैं अपने पेस का कंसीलर अच्छे से ब्लेंड कर दूँगी, अब मैं अप्लाई कर रही हूँ, लैक में का रोस पौडर, ये काफी अच्छा पौडर है, एड़ आइस मेकप के लिए सबसे पहले मैं ले रही हूँ, शिमर कलर, उसके बाद मैं ले रही हूँ, ये कलर, मैट कलर, और उसे अपने crease line पर अच्छे से apply कर रही हूँ देन उसके बाद मैं ले रही हूँ yellow curler और उसे भी मैं अपने crease line पर अच्छे से blend करूँगी और उसके बाद मैं ले रही हूँ ये red color और उसे अपने crease line पर हलका apply कर रही हूँ आउटर वीपर मैं ब्लेक एंड डेंड टोणों को सात में बिलेंड कर रही हूँ ब्लेंड नहीं तैप पर करकर सिप अप्लाई कर रही हूँ और उसके बाद मैंने लिया है येलो सेम यलो कलर और उसको मैं अपने इनर कॉर्णर के resec line पर ही अप्लाई कर रही हूँ then मैं अपने lower lash line पे apply कर रही हूँ yellow color and red color सबसे पहले red color apply किया है then मैंने yellow color भी apply किया था और अब मैं apply कर रही हूँ elatin का liner and blue heaven का काजल अपने water lash line पे and upper lash line then मैं same palette से ले रही हूँ ये brown color contour के लिए और उससे अपने पूरे face को contour कर लूँगी और highlighter के लिए मैंने लिया है matte look का highlighter palette अब मैं apply कर रही हूँ blush bright blue heaven का blush है ये then मैं apply कर रही हूँ red lipstick और उसी के उपर मैं apply कर रही हूँ pink magic ये किसी भी shop में आपको 30 से 40 उपे में मिल बहुत आराम से मिल जाती है इससे काफे glossy लगता है आप खुद देख सकते हैं तो गाइस ये है फाइनल लुक अगर ये वीडियो और ये लुक आपको पसंद आये हो तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब टू मैं चैनल मिलते हैं अपने नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई